चैप्टर फोर्टीन लोट लकार, यानी आज्ञार्थक, यानी आज्ञा देने के संबंध में संस्कृत में कुछ अलग नियम होते हैं। उन नियमों का जो रूप है, उसे हम लोग लोट लकार के रूप में जानते हैं। तो यहाँ पर हम देख लेंगे ग्रामर पोर्शन में लोट लकार यानी आज्ञार्थक, आज्ञा देने या आज्ञा मांगने के अर्थ में लोट लकार का प्रयोग किया जाता है। लोट लकार के रूप बनाते समय धातु के अंत में निम्न प्रत्यय जोड़ देते हैं। निम्न प्रत्यय प्रत्यय का मतलब हो गया शब्द का छोटा अंश जो शब्द के अंत में आकर के, यानी पीछे आकर के जुड़ता है और शब्द को पूरा करता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं जो नियम है लोट लकार का, वो हो गया तुम्हारा पुरुष, यानी ऊपर से नीचे की ओर हमें पुरुष को देखना है, और वचन, यानी एक वचन, द्विवचन और बहुवचन इस लाइन में, यानी इस तरफ़ से चलेगा। तो अब हम लोग आ जाएँगे प्रथम पुरुष, यहाँ पे हम रूप देख रहे हैं तू, ताम, अंतु, मध्यम पुरुष अ, तम, त, उत्तम पुरुष आनी, आव, आम। यहाँ हम देख रहे हैं कि अगर इसमें धातु हम जोड़ते हैं, जैसे कि पठ धातु यहाँ जोड़ा गया है तो पठ धातु अगर हम लगा देते हैं तो पठतु, पठताम, पठंतु, मध्यम पुरुष में पठ, पठतम, पठत, उत्तम पुरुष में पठानी, पठाव, पठाम। तो ये हमारा लोट लकार का रूप हो गया, यानी कि आज्ञा देंगे या किसी से आज्ञा मांगेंगे तो संस्कृत में हमें इसी रूप को प्रयोग करना है। तो अब हम लोग इस रूप को ध्यान में रखते हुए चैप्टर का अनुवाद पूरा कर लेंगे। तो यहाँ हम देख रहे हैं फ़र्स्ट पैराग्राफ में सह गच्छतु, यहाँ हमें आज्ञा देना है तो इसलिए उसको ध्यान में रख करके वह जाए, तो गच्छताम वे दोनों जाएँ, ते गच्छन्तु वे सभी जाएँ, सा वदतु वह बोले, ते वदताम वे दोनों बोले, ताह वदन्तु वे सभी बोले। यहाँ पे हम देख रहे हैं मित्रम क्रीडतु, मित्र खेलो, मित्रे क्रीडताम दोनों मित्र खेलें, मित्राणि क्रीडन्तु सभी मित्र खेलें। त्वं पठ तुम पढ़ो, युवाम पठतम तुम दोनों पढ़ो, यूयम पठत तुम सभी पढ़ो।
यहाँ नेक्स्ट में अहम खादानी, मैं खाऊं, आवाम खादाव, हम दोनों खाएँ, वयम खादाम, हम सभी खाएँ। अब नेक्स्ट पैराग्राफ में हम आ जाते हैं। जीवने अनुशासनस्य महत्वम् अधिकम् अस्ति। जीवन में अनुशासन का अधिक महत्व है। यदि सूर्यचन्द्रः समयेन न उदेतु, तर्हि अस्माकं जीवनम् अपि न संभवतु। तो यहाँ यदि सूर्य चंद्र समय से, समय पर ना उदित हों तो हमारा जीवन भी संभव नहीं है। यदि देशस्य सर्वे नागरिकाः स्वकार्यं यथाकालं कुर्वन्तु, तर्हि देशस्य उत्थानं भवतु। यदि देश के सभी नागरिक अपने कार्य उचित समय पर करें तो देश का उत्थान होगा। सर्वे जनाः देशस्य हिताय कार्यं कुर्वन्तु, सत्यप्रिया भवन्तु, परोपकारं च कुर्वन्तु। सभी लोग देश के हित का कार्य करें, सत्य प्रिय हों यानी सच को पसंद करने वाले हों और परोपकार करने वाले हों। तो ये अनुवाद हमारा पूरा हो गया।